नमस्कार दोस्तों, इस video mein hum log सीखेंगे कि पासपोर्ट फोटो को हम लोग कैसे बना सकते हैं। सभी को पासपोर्ट फोटो की जरूरत होती है और कई स्टूडियोज की रोजी रोटी ही इस पर चलती है। इस ट्यूटोरियल में मैं आपको यह बतलाने जा रहा हूं कि कैसे फोर इंटू सिक्स पेपर पर आठ आई कार्ड फोटो को प्रिंट करें या एट इंटू ट्वेल्व पेपर पर कैसे thirty two I card photo को अरेंज कर प्रिंट करने के लिए भेजें। मैंने कई स्टूडियोज में देखा है कि वे पहले एक passport size photo बनाते हैं और उसे कॉपी कर कई बार फोर इंटू सिक्स या एट इंटू ट्वेल्व साइज के पेपर पर पेस्ट करते हैं, फिर उसे ठीक से अरेंज कर प्रिंटिंग के लिए भेजते हैं। लेकिन यह तरीका बहुत समय लेता है, इसलिए मैं एक दूसरा तरीका यहाँ आपको बतलाने जा रहा हूँ जिसमें कम समय लगती है। साथ ही साथ आप यह भी सीख जाएंगे कि पैटर्न्स और बॉर्डर को कैसे बनाया जाता है और कैसे उनका उपयोग किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले एक तस्वीर लें जिसकी एक passport size photo आपको बनानी है, लेकिन हर तस्वीर को आप इसके लिए इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। इसे खींचते समय कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जैसे कि यह फोटो सामने से लिया जाना चाहिए, इसमें पूरा चेहरा आना चाहिए, आंखें खुली हों और चेहरे के भाव नेचुरल हों। तस्वीर में पूरा सर आना चाहिए और तस्वीर बालों के थोड़े ऊपर से लेकर कंधों तक की ली जानी चाहिए। सर झुका हुआ नहीं होना चाहिए। बैकग्राउंड प्लेन व्हाइट होना चाहिए, ऑफ वाइट बैकग्राउंड भी चल सकता है। फेस पर या बैकग्राउंड पर शैडो नहीं होनी चाहिए। सब्जेक्ट के आंखों पर पावर या सनग्लासेस नहीं होने चाहिए। सर टोपी या अन्य किसी चीज से ढकी हुई नहीं होनी चाहिए। फोटो रंगीन होनी चाहिए और उसके दाग धब्बों को हटाना नहीं चाहिए। अब तस्वीर को photoshop में खोलें। इसके लिए फाइल मेनू में ओपन बटन को दबाएं और फाइल लोकेशन को सेलेक्ट कर फोटो को खोल लें। टूल बार में क्रॉप टूल पर क्लिक करके उसे सेलेक्ट करें। टूल ऑप्शन बार में क्रॉप साइज प्रीसेट को क्लिक करके लिस्ट को खोलें और W into H into resolution को सेलेक्ट कर लें। Passport photo two inch into two inch का होना चाहिए और I card one point five inch into two inch का होना चाहिए। मान लें कि हमें आई कार्ड के लिए तस्वीर बनानी हो तो हम 1.5 इंच विड्थ में टाइप करेंगे और 2 इंच हाइट में टाइप करेंगे और रेजोल्यूशन में 250 पिक्सल पर इंच सेलेक्ट करेंगे, जैसा कि मैं यहां आपको करके दिखा रहा हूं। लेकिन अगर आपको पासपोर्ट फोटो बनाना हो तो आप 2 इंच विड्थ में और 2 इंच हाइट में टाइप करेंगे। अब क्रॉप टूल को क्लिक करके ड्रैग करें और बालों के ऊपर से कंधों तक के एरिया को सेलेक्ट कर लें। एक बार क्रॉप्ड एरिया चुनने के बाद क्लिक करके क्रॉप्ड एरिया को फिर से आप रीअरेंज कर सकते हैं। उसके बाद इंटर बटन को दबा दें। बस आपका पासपोर्ट फोटो तैयार हो गया है।
अब इस पासपोर्ट के चारों तरफ हम एक बॉर्डर बनाएंगे। इसके लिए पहले कंट्रोल प्लस ए बटन को दबाकर पासपोर्ट फोटो को सेलेक्ट कर लें। अब एडिट मेनू को खोलकर स्ट्रोक पर क्लिक करें। स्ट्रोक पैनल में विड्थ में 10 पिक्सल टाइप करें और कलर पर क्लिक करें। इससे कलर पैनल खुल जाएगा। यहाँ व्हाइट कलर को सेलेक्ट करें और ओके को क्लिक कर दें। लोकेशन में इनसाइड को क्लिक कर दें और ओके बटन दबाकर स्ट्रोक पैनल को बंद कर दें। जैसे ही आप स्ट्रोक पैनल को बंद करेंगे, आप देखेंगे कि तस्वीर के चारों तरफ एक व्हाइट बॉर्डर बन गई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इसके बाद एडिट मेनू को खोलें और डिफाइन पैटर्न पर क्लिक करें। अब पैटर्न विंडो में पैटर्न का कोई नाम टाइप कर दें और ओके पर क्लिक कर दें। अब एक नया डॉक्यूमेंट बनाएं। इसके लिए फाइल मेनू को खोलें और न्यू पर क्लिक करें और यहाँ विड्थ में 6 इंच और हाइट में 4 इंच टाइप करें और रेजोल्यूशन में 250 टाइप कर दें। अब क्रिएट बटन को दबा दें। स्क्रीन पर सिक्स इंटू फोर की एक खाली डॉक्यूमेंट खुल जाएगी, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। अब एडिट मेनू को खोलें और फिल पर क्लिक करें। फिल पैनल में कंटेंट पर क्लिक करें। एक लिस्ट आपके सामने खुल जाएगी, इसमें पैटर्न चुन लें। कस्टम पैटर्न पर क्लिक करके उसे खोलें। यहाँ आपको सबसे अंत में आपका पैटर्न यानी आई कार्ड दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर दें। आप देखेंगे कि अब खाली डॉक्यूमेंट बहुत से आई कार्ड से भर गई है और वे सही तरह से अरेंज्ड भी हैं। अब आप इस फाइल का प्रिंट करा सकते हैं। अगर आप बारह इंटू आठ साइज के पेपर पर आई कार्ड बनाना चाहते हैं तो इसी साइज का एक खाली डॉक्यूमेंट बनाएं, जैसा कि आपने पहले बनाया था। फाइल मेनू को खोलें और उसमें ट्वेल्व इंटू एट साइज और रेजोल्यूशन 250 सेलेक्ट करके क्रिएट बटन को दबा दें, नई फाइल बन जाएगी। अब पहले की तरह इसमें पैटर्न फिल कर दें। लीजिए, आपका ट्वेल्व इंटू एट साइज का एक डॉक्यूमेंट तैयार हो चुका है, जिसमें कि आई कार्ड्स के फोटो अरेंज्ड हैं। आप डायरेक्टली इसे आप प्रिंट करने के लिए भेज सकते हैं। इसी तरह पासपोर्ट फोटो प्रिंट करने के लिए आपको केवल टू इंटू टू इंच की पैटर्न बनानी पड़ेगी। उसके बाद वही काम करना पड़ेगा जैसे कि आपने आई कार्ड के लिए किया है। आशा है यह ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह ट्यूटोरियल अच्छा लग रहा हो तो लाइक बटन दबा दें और सब्सक्राइब बटन भी दबा दें ताकि आपको अगले ट्यूटोरियल्स की जानकारी मिलती रहे। अगले अंक में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन मंगलमय हो।